नमस्कार, मैं हूँ हेमेंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं एमपी राउंडअप। पिछले कुछ दिनों से मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath और उनके सांसद बेटे नकुलनाथ के कांग्रेस को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करने की खबरें सुर्खियों में थी। हैरानी की बात यह है कि Kamal Nath ने भी इस संशय को खत्म करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया, उल्टा उनके बयानों ने इस संशय को और बढ़ा दिया। ऐसा क्यों हुआ? क्या Kamal Nath और भारतीय जनता पार्टी की टॉप लीडरशिप के बीच कोई डील हुई थी जिसके तहत Kamal Nath और नकुलनाथ को भारतीय जनता पार्टी के अंदर जाना था? और यदि ऐसा था तो फिर कहां गड़बड़ी हो गई? क्योंकि अब यह साफ हो गया है कि Kamal Nath और नकुलनाथ भारतीय जनता पार्टी में नहीं जा रहे हैं। तो सवाल यही है कि ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सूत्रों की यदि माने तो भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का एक हिस्सा Kamal Nath को बीजेपी में नहीं लाने देना चाह रहा था और उन्होंने Kamal Nath का सन उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों में उनका जो कथित रोल था, जो उनकी कथित भूमिका थी, उसको उनके खिलाफ इस्तेमाल किया। तो सवाल यही है कि Kamal Nath की राजनीति पर इस पूरे एपिसोड से क्या फर्क पड़ा है, उनका राजनीतिक कद जो है कितना बढ़ा या कितना गिरा है इस पूरे एपिसोड के बाद। और बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं senior journalist mister Arun Dixit. बहुत बहुत स्वागत है सर। सर, सीधा सवाल सबसे पहले कि आपने तो सब देखा शुरू से लेकर आखिर तक, कल तक जा रहे थे Kamal Nath और नकुलनाथ, आज नहीं जा रहे हैं, तो क्या हुआ, कैसे हुआ, इस पे तो बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन पहले ये बताइए कि उनकी राजनीति पे क्या फर्क पड़ेगा, उनका कद, पॉलिटिकल जो स्टेचर था वो बढ़ा है या घटा है?
मुझे लगता है कि पाँच दशक की उनकी करीब करीब की राजनीति, पचास साल की राजनीति में ऐसी फजीहत पहले कभी नहीं हुई होगी जैसी पिछले तीन दिन में हुई है। लगातार मतलब Kamal Nath बहुत कद्दावर नेता है, कांग्रेस में उनका एक वजूद है। मिसेस गांधी, इंदिरा गांधी के वो तीसरे पुत्र कहे जाते हैं, खुद भी कहते हैं, परिवार से लगाव जुड़ाव पूरा सब कुछ है, मतलब जिसको कहते हैं पुश्तैनी रिश्ते हैं। इसके बावजूद ये सब हुआ और हवा बढ़ती गई। लोग देखिए, दूसरे लोग कुछ कहें वो कहें, लेकिन अगर आपको लेकर कोई बात हो रही तो जवाब आपको देना चाहिए।
जी।
वो समय पे Kamal Nath जी ने नहीं दिया और उसका परिणाम यह है कि आज पूरे देश में, क्योंकि उनका बड़ा नाम था, वो बड़े नेता हैं, अशोक चौहान सिर्फ महाराष्ट्र तक सीमित थे, लेकिन Kamal Nath पूरे देश में जाने नहीं, पूरे देश में जाने जाते हैं, केंद्र में गांधी परिवार के साथ और फिर मध्य प्रदेश में भी रहते हुए उनके हर तरह के रिश्ते पूरे देश में हैं कम से कम।
जी। जी। तीसरे बेटे तो नहीं थे अशोक चौहान, जाते हैं जी, वो दुनिया भर में है सर।
नहीं, कारोबारी रिश्ते, राजनीतिक रिश्ते भी। तो ऐसे में Kamal Nath का ये पिछले चार पांच दिन, ये एक तरफ से पतंग जैसे ढीली ढीली जा रही थी, इसको ढीले जाने दिया जाने दिया, और एक झटके में ऐसी कटी है कि अब ना तो वो उस तरह से वो रिस्पेक्ट भी कांग्रेस में गेन कर पाएँगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी बह गया पिछले तीन दिन में। और मुझे लगता है कि ये जो कुछ हुआ है, जो राजनीतिक सलाहकार रहे हैं कमलनाथ के, उन्होंने जानबूझ के उनको डुबोया है।
अच्छा अब सर बात शुरुआत से करते हैं कि ये तो फैक्ट था कि वो भारतीय जनता पार्टी में वो और उनके बेटे जा रहे थे, क्योंकि अब वो जो कह रहे हैं उनके जो कैंप है उनकी तरफ़ से जो डिफेंस लिया जा रहा है वो ये है कि ये तो सब मीडिया का क्रिएशन था और आईटी सेल का क्रिएशन था। आप हमें बताइए कि क्या ये फैक्ट है कि कमलनाथ और नकुलनाथ भारतीय जनता पार्टी में जाने के लिए मतलब कदम उठा चुके थे?
हेमंत, मैं सवाल पूछता हूँ कि अगर आईटी और मीडिया का क्रिएशन था तो जब हमने चार दिन पहले बैठ के हम बात की थी, क्यों नहीं कमलनाथ ने यह कहा कि हेमंत शर्मा आपने गलत बात की, गलत मुद्दा है, मैं नहीं जा रहा हूँ?
जी। जी।
कोई सफ़ाई नहीं आई। हालाँकि आज भी उनकी सफ़ाई नहीं आई है।
जी।
आज तक उन्होंने ये नहीं आके सामने कहा है कि जो कुछ मीडिया कह रहा है वो गलत है।
सर उल्टा उन्होंने मीडिया की उसको हवा दी कि जब ऐसी कोई बात होगी तो बताऊँगा।
नहीं, वही नहीं, इसके अलावा कि मैं अभी तेरहवीं में जा रहा हूँ, एक लाइन के कहते कि आप लोग मेरे पीछे मत भागिए, मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ। इतना कहने पे इनको इतना बोझ क्यों पड़ा और अभी तक नहीं कहा ये पक्का हो गया है कि उनको वो बीजेपी में नहीं जा रहे हैं, इसमें कहीं कोई शक नहीं।
जी। नहीं जाने।
लेकिन उनकी जो इमेज खराब हुई उसके पीछे कौन जिम्मेदार है, कैसे ये सब हुआ, ये सब खुद कमलनाथ को सामने आके बताना पड़ेगा कि उनके साथ आईटी सेल ने खेल किया, बीजेपी के नेताओं ने खेल किया या उनकी अपनी टीम ने खेल किया।
Sir as a political analyst मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि चूँकि ये खबरें सामने आई, इन खबरों को कमलनाथ और कैंप जो कमलनाथ था, हमारी बहुतों से बात हुई, सबसे बात हुई, सबने हवा दी कि कोई डील ऑलरेडी हो चुकी है। तो क्या ये जो डील हुई थी ये गड़बड़ कैसे हुई? मतलब वो जा तो रहे थे इस बात को तो उन्होंने ही हवा दी और किसी ने रोका नहीं। जब ये तय हो गया कि वो जा रहे थे, कोई ऐसे तो गए नहीं थे दिल्ली, तो कहाँ गड़बड़ हो गई?
देखो हेमंत जी, नरेंद्र मोदी और अमित शाह की बीजेपी पर कोई इस तरह की टिप्पणी कर पाना शायद भगवान के बूते का भी नहीं है, लेकिन जो हम लोगों ने देखा, मुझे ऐसा लगता है कि गुजरात का जो उद्योगपति जिसको लेकर के बात होती रही कि वो उनके बीच में डील करा रहे हैं, <coughs> उनको ये समझ में आ गया कि मध्य प्रदेश जो है वो महाराष्ट्र नहीं है, मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश नहीं है, मध्य प्रदेश दूसरे राज्यों से पूरी तरह भिन्न है।
जी। जी।
क्योंकि आप याद करो कुछ महीने, तीन साल पहले जब ज्योतिरादित्य सिंधिया गए थे तब एक नारा चला था, महाराज भाजपा, नाराज़ भाजपा, शिवराज भाजपा और भाजपा।
थोड़ा पानी ले लीजिए। हाँ। जी।
अब यह होता है कि कितनी भाजपा, क्योंकि कमलनाथ बहुत कमज़ोर नेता तो थे नहीं कि जैसे अन्य कांग्रेसी और लोग गए और उसमें मिल गए सब्ज़ी में आलू की तरह।
नहीं थे। जी।
कांग्रेस में मतलब बीजेपी में, बीजेपी मध्य प्रदेश की नर्सरी है, यहाँ संघ और बीजेपी दोनों बहुत पावरफुल है।
है।
वास्तव में ये कहा, कहा जाए तो गुजरात से ज़्यादा ताकत बीजेपी के पास मध्य प्रदेश में है और वहाँ जो मूल कार्यकर्ता है, आप सोचिए ना, अगर यही स्थिति होती आज शिवराज नाराज़ है, भले ही वो ना कहें कार्यकर्ता है, वो इलेक्टेड सिलेक्टेड की बात कर रहे हैं, उनके समर्थक हैं क्योंकि अठारह साल वो मुख्यमंत्री रहे हैं। फिर मूल भाजपा है, फिर महाराज की भाजपा है, फिर वो भाजपा है जो मोदी जी के साथ जुड़ के भाजपा आई, तो कितनी भाजपा होंगी, कितने गुट होते। तो मुझे ये लगता है पत्रकार के तौर पर कि बीजेपी के भीतर जो लगातार खाई बढ़ रही थी, जो ग्रुप बन रहे थे, उसको रोकने के लिए संघ और बीजेपी के मूल कार्यकर्ताओं ने ये काम किया कि ये रास्ता रोका। एक बात और आप समझिए, कैलाश विजयवर्गीय कैलाश विजयवर्गीय बहुत वरिष्ठ नेता हैं।
जी, मैं उसी पे आने वाला था जी। डे वन से कह रहे हैं सर।
हाँ, तीस साल से मैं उन्हें देख रहा हूं और बहुत छोटे से ऊपर आए हैं, जमीनी कार्यकर्ता है, बड़ी बड़ी भूमिकाएं बीजेपी में वो कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने पहले दिन कहा कमलनाथ के लिए बीजेपी के दरवाजे बंद हैं और हमें फल लेना होगा तो हम सड़े फल नहीं लेंगे।
जी। जी।
इसके बाद भी उन्होंने उसके बाद भी कहा नहीं नहीं अपने हमारे रास्ते बंद है, जबकि प्रदेश अध्यक्ष की भाषा कुछ और थी, पूर्व लोकसभा अध्यक्ष की भाषा कुछ और थी, और लोगों ने कहा बोलो जय श्री राम आ जाओ हमारे यहाँ, लेकिन कैलाश विजयवर्गीय ने नहीं कहा।
जी। हाँ जी।
कल जब बहुत वो होता है मोदी से मिल लिए जाने वाले, ये तो तय है कि मीडिया ने भी बिना सोचे समझे कुछ लोगों ने कहीं कहीं हाइप क्रिएट किया, तब भी वहां दिल्ली में भाजपा के अधिवेशन के बीच में ये कहा था उन्होंने कि मध्य प्रदेश में हमारी तरफ से दरवाजे बंद हैं, वहां कुछ नहीं है, दिल्ली चाहे तो कर ले। और उसके थोड़ी देर बाद ये लगभग क्लियर हो गया था कि कुछ नहीं हो रहा है।
नहीं हो रहा है।
तो ये जो मैंने कहा ना कि मध्य प्रदेश की भाजपा, कैलाश तो मध्य प्रदेश भाजपा के हैं।
अच्छा सर, मेरा एक और सवाल है, वो कमलनाथ से जोड़कर नहीं है, बल्कि जो टॉप लीडरशिप है भारतीय जनता पार्टी की, जिसके बारे में अभी तक ये कहा जाता था कि उन्होंने जो डिसाइड कर लिया तो फिर वो डिसाइड हो गया, वो कोई चेंज नहीं कर सकता। तो उस टॉप लीडरशिप के जिसके साथ भी कमलनाथ का जो अंडरस्टैंडिंग था बीजेपी में जाने में, उनसे भी ऊपर पावरफुल कोई और बीजेपी में है सेक्शन है जो उनका डिसीजन को भी ओवर रूल कर सकता है?
देखिए, अब यह सवाल है कि वो टॉप लीडरशिप कौन थी।
जी।
भाई, जिस व्यक्ति का नाम लगातार दोनों तरफ से उछलता रहा है कि वो दोस्त हैं, और कमलनाथ खुद कहते रहे कि वो मेरे दोस्त हैं, या तो वो फिर वो टॉप लीडरशिप के करीब हुए, या तो ऊपर के जो टॉप लीडरशिप मतलब दो लोग हैं, या तो उन्होंने
जी। जी। उनके अलावा तो और कोई डिसीजन ले नहीं सकता।
हाँ या तो उन्होंने पहले जानबूझ के, देखिए राजनीति में कुछ भी हो सकता है और नरेंद्र मोदी और अमित शाह की राजनीति को समझ पाना भगवान के भी बूते से बाहर लगता है।
जी।
या तो उन्होंने आने दिया आने दिया आने दिया और जब दरवाजे पे खड़े हो गए तब भगा दिया। इससे उन्हें दो फायदे हुए। उसे एक तो कि कांग्रेस के नेता कितने कमजोर हैं, कैसे भाग सकते हैं, कैसे आ सकते हैं, ये बता दिया। दूसरा ये है कि गांधी परिवार का तीसरा बेटा, मतलब वो भी उनको कहने को हो गया। और जो सबसे बड़ा कारण यह है वो ये है कि नरेंद्र मोदी अपनी उम्र से ज़्यादा के उस नेता को जो दुनिया के हर देश में, ये व्यक्तिगत बात है, दुनिया के हर देश में कमलनाथ को वर्षों से उद्योगपति या पूंजीपति और वो सब होने के साथ साथ राजनेता के तौर पर दावोस से लेके सब जगह हर वर्ल्ड प्लेटफॉर्म पे जब तक वो केंद्र सरकार कांग्रेस की रही है, मंत्री रहे तो उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया है।
जी। जी।
तो वो एक बड़ा नाम। तो मुझे ऐसा लगता है कि संघ पार्टी के अलावा नरेंद्र मोदी कोई लाइन बड़ी नहीं होने देते।
जी। जी।
आज उनकी कैबिनेट में जो लोग हैं वो या तो नौकरशाह हैं, पॉलिटिकल कोई भी politician उनसे बड़ी लाइन पे नहीं है जो थे, वो चाहे राजनाथ हो, चाहे गडकरी जी हो, चाहे अन्य हो, या जो बाहर कर दिए गए या मेमना बना दिए गए। तो मुझे ऐसा लगता है कि सब चीजों के साथ साथ वो जो हाई कमान है उसको पर्सनल क्लैश का भी खतरा हुआ है और इसीलिए इतनी बुरी तरह से अगर कमलनाथ को ये समझ में आता ऐसा होगा तो मुझे नहीं लगता कि वो अपनी फजीयत होने देते।
अच्छा, जब आप कह रहे हैं सर बहुत स्ट्रांग वर्ड आप यूज कर रहे हैं कि फजीहत हुई है उनकी, मेरा फाइनल सवाल आपसे ये कि अब कमलनाथ के लिए आगे क्या और उनके बेटे के लिए आगे क्या? अभी लोकसभा चुनाव आने वाले हैं।
देखिए, मुझे लगता है कि लोकसभा चुनाव में अब अब ये तो होगा नहीं कि उनका बेटा चला जाए, पर कुछ भी हो सकता है, ये भी मान लीजिए कुछ भी हो सकता है। नीतीश के उदाहरण के बाद बीजेपी और उसके लिए
नहीं, लेकिन फिलहाल ये उनके कैंप से खबर आ रही है कि दोनों ही नहीं जाएँगे।
ना, तो फिर उनका बेटा लोकसभा चुनाव लड़ेगा।
जी।
और आप देखिए, इतनी कोशिश के बाद छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र की सारी सीटें कांग्रेस ने जीती थी। आज भी 50 साल से कमलनाथ उस इलाके में हैं, लोगों के बीच जाएँगे। उन्होंने ये भी कहा कि छिंदवाड़ा के गौरव के लिए छिंदवाड़ा की जनता कह रही है कि नहीं जाना है, हम गमछा नहीं डालेंगे, ये बातें उन्होंने कही हैं। तो इसलिए वहाँ उनको उतनी मुश्किल नहीं होगी, लेकिन अगर पूरी ताकत लगा दी जाती है फिर भी कमलनाथ आज अभी इस स्थिति में है कि छिंदवाड़ा तो अपने बेटे को जिता सकते हैं।
और व्यक्तिगत कमलनाथ की पॉलिटिक्स का क्या होगा सर? वो तो बेटी की राजनीति हो गई।
अब व्यक्तिगत क्या करेंगे वो?
अच्छा।
भाई राहुल गांधी के जमाने में कमलनाथ और दिग्विजय सिंह को अपने लिए वानप्रस्थ आश्रम खोज लेना चाहिए। बहुत लंबी पारी हो गई, 77। और वो व्यक्ति जो कांग्रेस को आगे जिसे चलाना है, भले ही आप उसे अध्यक्ष ना बनाए, कोई पद नहीं हो, लेकिन है तो वो राहुल गांधी। बिना राहुल गांधी की मर्जी की कांग्रेस में कुछ नहीं हो रहा है। मध्य प्रदेश में जिस तरह कमलनाथ से अध्यक्ष पद लिया गया और जो कुछ हुआ उसके पीछे राहुल गांधी थे, तो वहाँ से कोई उम्मीद नहीं है।
जी।
और अब इन्हें यह सोचना पड़ेगा, या तो खुद की ताकत बनाएँ, अलग से राजनीति करें, वो संभव नहीं दिख रहा है, तो फिर वानप्रस्थ है।
तो कमलनाथ मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष उम्र के इस पड़ाव पर है कि आ, कुछ भी नया करना शायद संभव ना हो और कांग्रेस पार्टी ने जो अपनी लीडरशिप है वो युवा हाथों के सुपुर्द की है और ऐसे में कमलनाथ अपने लिए कैसे नई लीडरशिप के तहत अपने लिए नया रोल डिफाइन करते हैं वो देखने वाली बात होगी। लेकिन एमपी राउंड अप में आज सिर्फ इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय.